Lallantop चुनाव यात्रा पावर्ड बाय मंगलदीप। प्रार्थना की महक, प्रार्थना के बाद भी।
प्रार्थना की महक, प्रार्थना के बाद भी।
हमारे साथ कांग्रेस नेता Imran Masood हैं, जो 2022 में तो कांग्रेस नेता थे, फिर सपा में गए, फिर बसपा में गए। पहले तो यही बता दीजिए, इतने घाट घाट का पानी पी लिया आपने,
बस मैं तो इतना ही कहूँगा, विनाश काले विपरीत बुद्धि। जब आदमी की वक्त ख़राब होता है तो अकल काम करना बंद कर देती है। गांधी फैमिली से बड़ा दिल हिंदुस्तान में किसी का नहीं है।
कैसे मन से माफ़ किया गया? आप तो चले गए थे सपा में, बसपा में।
हमारे दोस्त बहन जी के पास ले गए थे।
आपने कहा था कि बीएसपी वो पार्टी है जहाँ पे टिकट खरीदे जाते हैं, ये ऐसी पार्टी है जिसकी कोई विचारधारा नहीं है, तो फिर आप बीएसपी में क्यों गए? ये वो नेता है जो मोदी की boti-boti काटने की बात कर रहे थे <laughs> 2014 के चुनाव में।
मैं कह रहा हूँ रोटी रोटी। बहुत सारे ज्योतिष बताते हैं इनके ग्रह खराब हो रहे हैं, <laughs> तो लगता है इस बार सारी राम की कृपा हमारे ऊपर बरस गई।
कांग्रेस के राष्ट्रीय नेतृत्व को देखते हैं तो ये राम के नाम पर बड़ी डामाडोल दिखती है, इनका स्टैंड क्लियर होता नहीं है, मंदिर जाएं ना जाएं, स्वागत करें इस बात का ना करें, अपना स्टैंड किस तरफ रखें।
राम नारा नहीं विश्वास है, ये भौतिकता की नहीं मन की प्यास है। राम नहीं मिलेंगे मंदिर के फेरों में, राम मिलेंगे शबरी के झूठे बेरों में।
इस वक्त The Lallantop की टीम Saharanpur में है। सहारनपुर लोकसभा सीट से 3 प्रत्याशी मैदान में हैं। भाजपा की ओर से राघव लखनपाल, कांग्रेस की ओर से Imran Masood और बसपा की ओर से माजिद अली। 2019 में यहाँ से बसपा की ही ओर से हाजी फजलुर रहमान ने जीत दर्ज की थी। इस बार उनका टिकट काट दिया गया है। हमारे साथ कांग्रेस नेता Imran Masood हैं, जो 2022 में तो कांग्रेस नेता थे, फिर सपा में गए, फिर बसपा में गए। पहले तो यही बता दीजिए, इतने घाट घाट का पानी पी लिया आपने, फिर वापस कैसे कांग्रेस में वापसी हो गई, जिसको घर वापसी कह रहे हैं कांग्रेस नेता। और प्रियंका तो फिर भी आ रही है रैली करने, राहुल गांधी अभी भी नाराज़ हैं?
नहीं नहीं, ना प्रियंका जी नाराज़ हैं ना राहुल जी नाराज़ हैं। अगर वो नाराज़ होते तो मैं पार्टी में कैसा आता, ये तो उनकी मेहरबानी है। बस मैं तो इतना ही कहूँगा, विनाश काले विपरीत बुद्धि। जब आदमी की वक्त ख़राब होता है तो अकल काम करना बंद कर देती है, इसलिए सब हुआ था और अब ठीक हो गया। बस सब ठीक है, अब सही जगह पहुँचा हूँ, बैठा हूँ सही जगह।
प्रियंका गांधी तो आने वाली है रैली करने, Saharanpur में बात हो रही है, राहुल गांधी नहीं आ रहे हैं।
नहीं नहीं, प्रियंका जी या राहुल जी के टाइम मिलेगा तो ज़रूर आएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। देखिए ऐसा,
क्या बात हुई थी, मतलब कैसे मन से माफ़ किया गया? आप तो चले गए थे सपा में, बसपा में,
देखिए जो बड़ा आदमी होता है ना, उसका दिल बहुत बड़ा होता है। आदमी नाम से बड़ा नहीं होता, आदमी दिल से बड़ा होता है। जब आदमी माफ़ करने वाला होता है वो हमेशा बड़ा होता है। और मैं ये कह सकता हूँ दावे के साथ कि गांधी फैमिली से बड़ा दिल हिंदुस्तान में किसी का नहीं है। वो बहुत बड़े दिल के लोग हैं।
आपकी लेकिन बात किससे हुई? देखिए आप तो बड़ा स्पष्ट बात करते हैं, हमारे पिछले इंटरव्यू में भी आपने क्लियर क्लियर बताया। किससे फ़ोन पर बात हुई, किसने मनाया, किससे डील हो?
एक्चुअली तो मैं किसी से भी नहीं बात हुई थी, मैंने तो जस्ट वहाँ एक इंटरव्यू मुझसे लिया तो उन्होंने मुझसे राहुल जी के बारे में पूछा, तो मैंने राहुल जी के बारे में साफ बता दिया। मैंने बहन जी से बात हुई थी, मेरी बहन जी से मैंने कहा था कि बहन जी हमको गठबंधन में जाना चाहिए। बहन जी को वो बात बुरी लगी, वो इंटरव्यू बहाना बना दिया कि उस इंटरव्यू में मैंने राहुल जी की तारीफ़ कर दी, और ऐसा सच तारीफ़ भी कुछ नहीं, मैंने सच्चाई बोली थी, जो सच्चाई जो जैसे थे राहुल जी को ऐसा बोला था। मुझे उन्होंने पार्टी से बाहर कर दिया। उसके बाद पार्टी में बात हुई कि मैंने कहा भाई अब बाहर हो गया तो फिर आपने वापस हो गया, अपना चला गया घर, और क्या।
यहाँ आने से पहले मैं आपका पुराना इंटरव्यू देख रही थी जो सौरभ द्विवेदी को आपने 2022 के विधानसभा चुनाव से पहले दिया था। पहला सवाल उन्होंने यही पूछा था, सपा में जाने की बात है, तब आपने नकारा नहीं था। और आखिरी सवाल ये था कि मायावती के बारे में क्या विचार हैं, तब आपने कहा था कि बीएसपी वो पार्टी है जहाँ पे टिकट खरीदे जाते हैं, ये ऐसी पार्टी है जिसकी कोई विचारधारा नहीं है। तो फिर आप बीएसपी में क्यों गए?
देखिए मेरे साथ जो उन दिनों का वाक़या है, जो कुछ हुआ, बहरहाल मैं जब गया बसपा में, मेरी राय बहन जी से बात करने के बाद मेरी राय में फ़र्क आया था, चूँकि हमारे दोस्त बहन जी के पास ले गए थे। बहन जी ने जो बातें की वो बड़ी मिशन मूवमेंट वाली बातें थी और वो लोगों के साथ जुड़ाव वाली बातें थी। तो मैंने कहा बहन जी मैं आपके साथ चलूँगा। फिर मेयर का चुनाव आया तो मेयर के चुनाव में बहरहाल जो कुछ हुआ मेयर के चुनाव में मैं कहना नहीं चाहता, लेकिन हाँ हमने चुनाव बहुत अच्छा लड़ा और अब मैं बसपा से आ गया हूँ।
आपकी भाभी ने चुनाव लड़ा।
बहन जी बड़ी नेता है, अब उनके बारे में क्या कहूँ इससे ज़्यादा मैं, बस बहरहाल मेरा जो होना था वो तो हो गया।
अब चलिए सहारनपुर सीट की बात कर लेते हैं। 2019 में यहाँ पर सपा, बसपा और आरएलडी गठबंधन में चुनाव लड़ी थी। सीट निकली थी बसपा की, हाजी फजलुर रहमान ने जीत दर्ज की थी। दूसरे नंबर पर राघव लखनपाल रहे थे, तीसरे नंबर पर आप रहे थे। इस बार क्या समीकरण दिख रहे हैं आपको?
इस बार मैं बहुत ऊपर हूँ। इस बार समीकरण क्या है कि इस बार ये चुनाव संविधान को बचाने का चुनाव है। जब संविधान को बदलने की चर्चा देश में चली तो लोगों के अंदर बेचैनी हुई। संविधान नहीं रहेगा तो फिर हमारे अधिकार का क्या होगा? शोषितों को, वंचितों को, दलितों को जो अधिकार के लिए बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने सपना देखा था, उस सपने को चकनाचूर होते हुए दिखाई दे रहा है। तो इसलिए दलितों का समर्थन मुझे बहुत भारी तादाद में मिल रहा है। यहाँ मुझे इस बार कोई ऐसी बिरादरी नहीं है जिस बिरादरी से समर्थन ना मिल रहा हो। सबसे बड़ी बात यह है कि मेरे नॉन मुस्लिम भाई जिस तरह से मेरे साथ चलने का काम कर रहे हैं, तो मुझे लगता है मेरे चुनाव बहुत आगे है।
यहाँ जब सहारनपुर की सीट को यहाँ की राजनीति समझने वाले बताते हैं तो वो ऐसे समझाते हैं कि 4 लाख तो यहाँ पर दलित समुदाय के वोटर्स हैं, 7 लाख के करीब यहाँ पर मुस्लिम समुदाय के वोटर्स हैं। हाँ।
मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ 7,56,000 मुस्लिम वोट है जो मैंने अभी काउंट कराया। अभी थोड़ा बहुत इसमें 2-4 हज़ार वोट बढ़ जाएंगे या 2-4 हज़ार वोट घट जाएंगे। घटना तो मुश्किल ही होता है आजकल वोट का, क्योंकि CAA और NRC के बाद मुसलमान ने अपने कागज़ों को सबसे ज़्यादा पहले दुरुस्त कराने का काम किया।
दूसरी बात, यहाँ 3,40,000 वोट दलित है, जो हमारा जाटव वोटर है, बाकी और सब वोट हैं। तो यहाँ वोट का तो सिस्टम ये है। तो इसलिए मैं बहुत अपने आप को कंफर्टेबल समझता हूँ कि हम बहुत कंफर्टेबल पोजीशन पर हैं।
किस वजह से आपको लगता है कि आप कंफर्टेबल पोजीशन पर है? क्योंकि जो कोर बीएसपी वोटर्स है, हम तो गांव-गांव घूम कर आए हैं, वो तो यही कहते हैं कि हम जिनको हाथी को देते आए हैं हम हाथी को ही देते आएंगे। दूसरी बात, जो बीएसपी के कैंडिडेट खड़े हैं माजिद अली, वो भी मुस्लिम कम्युनिटी से आते हैं, तो हो सकता है मुस्लिम वोट उधर भी शिफ्ट हो। और राघव लखनपाल है, भले अभी ये कहा जा रहा है कि राजपूत उनसे नाराज चल रहे हैं, लेकिन वो वोट शेयर में कितना फर्क पड़ेगा इसको भी कोई बहुत श्योरिटी से बोल नहीं रहा।
देखिए नहीं, देखिए मैं आपको वीडियो दिखा देता हूँ। कुल देवी की कसम खाकर कह रहे हैं कि हम भाजपा को वोट नहीं देंगे। मेरे पास वीडियो है और एक दो आदमी नहीं कह रहे हैं, मतलब 50,000 आदमियों का मजमा कह रहा है ननौता में।
ननौता में जो रैली हुई थी।
और कल रैली हुई थी, क्योंकि उनको किसी से बैर नहीं है, उनको जो अपमान हुआ है यहाँ पे, राजपूत ने इस लड़ाई को स्वाभिमान की लड़ाई मान लिया है और राजपूत बड़े स्वाभिमानी होते भी हैं। अब उनके दिमाग में ये बात आ गई कि अपमान हुआ है। वहाँ गुजरात के अंदर एक कोई मंत्री रूपाला, उन्होंने पुरुषोत्तम रूपाला, उन्होंने वो शेखावत साहब के साथ जिस तरह से गिरफ्तारी कराई, और गिरफ्तारी चलिए गिरफ्तारी आपने कराई, लेकिन उनकी जिस तरह से आपने धक्का दे करके पगड़ी को नीचे गिरा दिया और उसे खींचते हुए ले गए, तो ये बहुत ही ख़राब है।
पुरुषोत्तम रूपाला।
और मतलब राजपूत समुदाय के अंदर बहुत ज़्यादा गुस्सा है और वो गुस्सा वोट के अंदर 100% तब्दील होगा। मेरे कार्यक्रम जो जिस तरह से हो रहे हैं वो उससे मुझे महसूस होता है कि इंशाल्लाह 100% हो रहा है।
बसपा पर नहीं जाएगा, आप श्योर हैं?
हाँ, नहीं, बसपा के पास तो दलित ही नहीं जा रहा है। देखिए, आपको लग रहा है कि दलित जा रहा है, बसपा के पास तो दलित ही नहीं जा रहा है। पहले हमारी कभी दलितों में मीटिंग नहीं होती थी, अब सब दलित गाँव के अंदर तो मेरी मीटिंग हो रही है, सीधे मीटिंग हो रही है, सब लोग आ रहे हैं, बुला रहे हैं, काम कर रहे हैं। मतलब बसपा, पहले हमारे पास दलित कार्यकर्ता गिनती पर होते थे, अभी मुझे इतनी गाड़ियाँ नहीं मिल पा रही जितने दलित वर्कर हो गए मेरे पास।
एक आखिरी सवाल और, जब हम Imran Masood के बारे में गूगल करते हैं तो हर सुर्खी में एक बात का जिक्र ज़रूर मिलता है, ये वो नेता है जो मोदी की boti-boti काटने की बात कर रहे थे <laughs> 2014 के चुनाव में। आज Imran Masood नया नारा दे रहे हैं, वो नया नारा कौन सा है?
मैं कह रहा हूँ रोटी रोटी। देखिए, इस वक्त देश का नौजवान रोजगार से परेशान है, तो आप रोजी, आप, मैं तो माफ़ी 50 बार मांग चुका हूँ, 1 लाख बार मांग चुका हूँ।
उस बयान से आप माफी मांग चुके हैं।
हमारे अंदर तो नैतिकता है, अगर हमने गलती की है हम माफ़ी मांग लेते हैं, लेकिन भाजपा के नेता जब गाली देते हैं ना, वो किसी से माफ़ी नहीं मांगते, उनमें ये नैतिकता नहीं है।
और हम बात करना चाहते हैं रोजी रोटी की। आप व्यक्तिगत चीज़ों को अलग रख दीजिए, आप देश की बात करिए। देश का नौजवान परेशान, देश का किसान परेशान, देश की महिलाएं परेशान, देश का व्यापारी परेशान। कौन सा वर्ग ऐसा है जो परेशान नहीं है? कांग्रेस सबकी बात करती है, देश का मजदूर परेशान है, कांग्रेस सबकी बात करती है और कांग्रेस ने हमेशा सबको साथ लेकर चलने की बात की है। ये केवल नफरत की बात करना चाहते हैं और नफरत के ऊपर जहाँ हिंदू है मुसलमान होंगे वहाँ हिंदू मुसलमान भी करेंगे, जहाँ कोई और धर्म के लोग होंगे उनके साथ आपस में करेंगे, जहाँ ये दोनों नहीं चलेंगे वहाँ जातिवाद पे करेंगे, जहाँ जातिवाद नहीं चलेंगे वहाँ क्षेत्रवाद पे करेंगे। बहरहाल इनका काम नफरत फैलाना, और नफरत फैला करके कभी चला नहीं करते, मोहब्बत से ही सब कुछ चला करता है।
अच्छा, जब हम यहाँ के लोकल लोगों से बात कर रहे थे, वो Imran Masood के बारे में बात करते हुए कहते हैं कि नेता तो ठीक है, लेकिन 2014 का चुनाव, 2017 का चुनाव, 2019 का चुनाव, 2022 का चुनाव, सारे चुनाव हार जाते हैं। मतलब उनके साथ कुछ तो बदनसीबी या कोई तो फैक्टर काम कर जाता है।
अब्राहम लिंकन कितने चुनाव हारे थे? अब्राहम लिंकन कितने चुनाव हारे थे? लास्ट में जाकर चुनाव जीते थे। हारना और जीतना मायने नहीं रखता है। जब लड़ाई होगी तो एक हारेगा एक जीतेगा। 4 चुनाव हार के भी मैं प्रासंगिकता मेरी बनी हुई है और मैं बिल्कुल उसी ऊर्जा के साथ बैठ करके लड़ रहा हूँ, तो इसका मतलब मैं जिंदा हूँ, सियासी तौर पे मैं जिंदा हूँ। यही तो इम्पोर्टेंट है, बाकी सब चीज़ें तो छोटी होती है। हार और जीत का कोई मायने नहीं होते राजनीति के अंदर।
अच्छा, इस बार आप कांग्रेस में ही रहेंगे, चुनाव जीते चाहे हारे, या उसके बाद अभी भी संभावनाएं खुली हुई है अलग अलग पार्टियों की?
नहीं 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 नहीं, अब कोई नहीं। अब देखिए बहुत वो गलती है हो चुकी, वो गलती दोहराने के, उस गलती को ठीक करने में अगली गलती, अगली गलती को ठीक करने में अगली गलती, तो अब कुछ नहीं है। अब सिर्फ कांग्रेस, सिर्फ कांग्रेस।
किन मुद्दों के साथ आप Saharanpur का चुनाव लड़ रहे हैं? इस सीट की क्या समस्याएं हैं, क्या काम करने वाले हैं अगर जीत गए तो?
देखिए सबसे पहले तो यहाँ स्वास्थ्य की समस्या है। यहाँ पे अगर छोटी सी भी बीमारी हो जाती है तो हमें बाहर भागना पड़ता है। कहने को मेडिकल कॉलेज है यहाँ, लेकिन मेडिकल कॉलेज में ना इक्विपमेंट है ना डॉक्टर्स हैं। तो जब इक्विपमेंट और डॉक्टर नहीं है तो बिल्डिंग में तो इलाज होता नहीं है। तो सबसे पहला काम तो ये कराने का है। दूसरा, यहाँ जो सबसे बड़ा मुद्दा हमारे सामने है वो है संविधान का मुद्दा। हमारी ये लड़ाई इमरान को जिताने की, इमरान को हराने की नहीं है, देश के अंदर संविधान को बचाने की है। और देश के अंदर संविधान बचाने के लिए सब लोग काम कर रहे हैं।
कांग्रेस ने भी वैसे इस बार अगर हम आंकड़े उठाकर देखें तो उतने मुस्लिम कैंडिडेट्स को टिकट नहीं दी जितने यूजुअली कांग्रेस, सपा सभी देते आ रहे हैं। जो बात हम करते हैं देश में, हम जब संसद में मुसलमानों की संख्या देखते हैं तो वो कभी भी पैरिटी में नहीं दिखती। उस रिप्रेजेंटेशन पर आप क्या कहेंगे?
ये तो दुर्भाग्य है। देखिए मैं इसमें क्या कह सकता हूँ, अब हालात ऐसे हो रहे हैं मुल्क के, इन्होंने नफरत ही इतनी फैला दी है। उस नफरत को काटने के लिए नफरत से तो नहीं काटी जाएगी, वो मोहब्बत से, उसका काट मोहब्बत ही है।
उसका कार्ड कांग्रेस के पास भी नहीं है।
तो मोहब्बत से हम तो मोहब्बत की बात कर रहे हैं ना, हम तो सिर्फ मोहब्बत की बात कर रहे हैं। नफरत को आप नफरत से नहीं काट सकते, नफरत को तो मोहब्बत से ही काट सकते हैं।
चलिए, तो इस बार आपका आकलन क्या कहता है? जैसे पिछले विधानसभा चुनाव से पहले मैं आपका इंटरव्यू देख रही थी, आपने क्लियर कह दिया था कि अगर कांग्रेस उत्तर प्रदेश में गठबंधन नहीं करती है तो कांग्रेस की स्थिति ठीक नहीं रहने वाली, और हमने फिर वो नतीजों में भी देखा कि मात्र 2 सीट आई। इस बार आपका आकलन क्या कह रहा है?
देखिए इस बार का आकलन मेरा अभी तक का जो लग रहा है, फर्स्ट फेज में भाजपा बुरी तरह से हार रही है। Saharanpur, कैराना, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, आपका ये जो इधर मेरठ, इवन बागपत, ये सारी सीटें हमारी बेल्ट की फंस गई हैं इनकी बुरी तरह से। ये नहीं कह सकते कि आप इनको दौड़ती हुई सीटें आ रही हैं, सब जगह फंसे हुए हैं। भाजपा के पास बस एक ही बात रहती है, और मुझे लगता भी है, देखिए मुझे नहीं पता, मैं टीवी पे देखता रहता हूँ, बहुत सारे ज्योतिष बताते हैं इनके ग्रह खराब हो रहे हैं, <laughs> तो लगता है इस बार सारी राम की कृपा हमारे ऊपर बरस गई।
ज्योतिषी और राम पर अब आप विश्वास करने लगे।
मैंने कहा मैं टीवी देखता रहता हूँ तो बोलते हैं, तो इस बार दिखाई दे रहा है कि राम की सारी कृपा हमारे ऊपर बरस गई, राम जी इनसे नाराज़ हैं।
हाँ।
क्योंकि इनका जो नारा था वो बड़ा ही अहंकारी था। उन्होंने कहा था ना, जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे। अरे राम को लाने वाले तुम कौन हो गए? इंसान की कहाँ से औकात हो गई कि भगवान को लेकर आ जाएगा? भगवान तो देने वाला है, भगवान जिसको चाहेगा उसको देगा। भगवान को लाने वाला कौन हो सकता है? भगवान को कोई नहीं ला सकता। भगवान तो जहाँ मर्जी होगी खुद आएंगे। भगवान जिस पे कृपा करनी होगी उस पे कृपा करेंगे, किसी की सिफारिश से नहीं करेंगे। और भगवान सबके हैं, किसी एक के नहीं है, किसी एक विचारधारा से बंधे हुए भगवान नहीं है। ये राम का देश है, राम के देश में जो रहने वाले यहाँ सब लोग हैं वो सब राम के हैं। और राम की कृपा किस पर होगी राम तय करेंगे, ये कोई इंसान थोड़ी ना तय करेगा। तो ये जो इनका अहंकार है कि हम राम को लेकर आए हैं, ये इनका अहंकार इनको डुबाने का काम करेगा। भगवान राम भी इनसे नाराज़ लगते हैं मुझे, क्योंकि हालात जो हैं, जिस तरह से माहौल बना है लोगों के मन में, जिस तरह से मैं देख रहा हूँ कि एकदम परिवर्तन आ रहा है, चाहे वो राजपूत हों, चाहे वो गुर्जर हों, चाहे वो सैनी हों, कोई सी भी बिरादरी के लोग हों, जिस तरह से परिवर्तन आ रहा है, तो मुझे लग रहा है कि इस बार राम की कृपा सब हम पर बरस रही है।
Imran Masood जो कांग्रेस के कैंडिडेट हैं Saharanpur से, ये राम की बात कर रहे हैं, लेकिन आप जब हम यही कांग्रेस के राष्ट्रीय नेतृत्व को देखते हैं तो ये राम के नाम पर बड़ी डामाडोल दिखती है। इनका स्टैंड क्लियर होता नहीं है, मंदिर जाएं ना जाएं, स्वागत करें इस बात का ना करें, अपना स्टैंड किस तरफ रखें?
नहीं नहीं, बिल्कुल कांग्रेस का स्टैंड हमेशा क्लियर रहता है। देखिए, आप राम के अस्तित्व को इनकार नहीं कर सकते, ये देश राम का है, ये देश राम का है, यहाँ राम के अस्तित्व को इनकार नहीं कर सकते। राम करोड़ों लोगों की आस्था के प्रतीक है। राम को डॉक्टर अल्लामा इकबाल ने कहा इमाम हिंद। डॉक्टर अल्लामा इकबाल लिख गए, तो बड़े मुस्लिम स्कॉलर थे। राम सबके हैं, राम किसी एक विचारधारा के नहीं है। राम नारा नहीं विश्वास है, ये भौतिकता की नहीं मन की प्यास है।
राम नहीं मिलेंगे मंदिर के फेरों में, राम मिलेंगे शबरी के झूठे बेरों में, राम मिलेंगे सीता की पावनता में, राम मिलेंगे अंगद वाले पाँव में, राम मिलेंगे मर्यादा से जीने में, राम मिलेंगे हनुमान जी के सीने में। तो राम को ढूंढने की ज़रूरत कहाँ हो गई है, राम को लाने की ज़रूरत कहाँ हो गई है? आचरण मर्यादित करिए अपना, तो राम तो आपके सीने में मिलेंगे या यहाँ मिल जाएंगे। राम तो मन में है, राम को कहाँ ढूंढते फिर रहे हैं?
इतनी बातें कर रहे हैं आप, एक और फतवा तो जारी नहीं हो जाएगा जैसे पहले आपके खिलाफ फतवे जारी हुए थे?
नहीं नहीं, इसमें फतवे की क्या बात है? मुझे एक बात बताइए, ये तो आस्था का सवाल है, जो जिसकी आस्था है उस तरह से करे। मेरे भाई की आस्था राम के अंदर है तो उसकी आस्था का सम्मान करना तो मुझे कुरान कहता है लकुम दीन हुकुम वलिया दीन, तो उसके अंदर तो मुझे कोई वो नहीं है। मैं कोई ऐसी बात थोड़ी ना कह रहा हूँ, मैं तो बिल्कुल जो दूसरे की आस्था का सम्मान कर रहा हूँ और दूसरे की आस्था का सम्मान करना कुरान कह रहा है, तो मैं कहाँ गलत बात कर रहा हूँ? और कोई किस चीज़ के ऊपर फतवा लगाएंगे, ये कोई फतवे की चीज़ ही नहीं है। मैं पढ़ा लिखा आदमी हूँ, मुझे पता है कि क्या है क्या नहीं है। इस्लाम के अंदर वैधानियत के ऊपर कोई सवाल नहीं हो सकता, उसके ऊपर कोई सवाल ही नहीं हो सकता।
बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। आने वाले चुनावों के लिए आपको शुभकामनाएं। 19 तारीख को Saharanpur में वोटिंग होनी है, फर्स्ट फेज़ में यहाँ पर चुनाव हो रहा है और इस सीट का समीकरण, इस सीट के बाकी कैंडिडेट्स के बारे में हमने आपको बता दिया। आप Imran Masood को लेकर क्या राय रखते हैं, आप इनके ये जो सारे बयान हैं इस पर क्या कहना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मेरा नाम सोनल है, कैमरे के पीछे मेरे साथी हनी है। लल्लनटॉप की चुनाव यात्रा जारी है, हम अलग अलग लोकसभा क्षेत्रों में जाएंगे। आप जिस क्षेत्र से ये वीडियो देख रहे हैं हमें कमेंट करके बताइए कि हमें क्यों आना चाहिए, वहाँ के क्या फैक्टर्स हैं। शुक्रिया।